Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको 10 से 12 साल की लड़की के suit की cutting बताऊंगी, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करते हुए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से इसमें कढ़ाई है, तो यहाँ पर हम बीच साइड से सेंटर से इसको फोल्ड करेंगे। बिल्कुल बीच से हमें इसके गले के हिसाब से फोल्ड करना है जो इसमें कढ़ाई हो रही है। तो लेंथ है हमारी चौंतीस इंच, चेस्ट है हमारा तीस इंच, पेटी है छब्बीस, हिप है बत्तीस इंच और दामन है अठारह इंच। तो इसी का हमने एक चौथाई करके निशान लगाना है। तो हाफ इंच हमने शोल्डर, शोल्डर को डाउन करते हुए सिक्स इंच शोल्डर के निशान लगाएंगे। शोल्डर है इसका बारह इंच, हाफ इंच हमने नीचे की तरफ देखिए डाउन किया है, छः इंच हमने यहाँ से रखा है और छः इंच हम फिर नीचे की तरफ एक निशान लगा लेंगे। बिल्कुल छः इंच में हमने बराबर निशान लगाना है। उसके बाद साढ़े छः इंच के हमने नीचे वाले निशान से यहाँ तक मुड्ढे के निशान लगाने हैं। अब इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी तरीका मैं आपको बताऊंगी। तो हाफ इंच अंदर की तरफ, तरफ हमने डाउन करते हुए मुड्ढे के निशान लगाने हैं। ये हमने अंदर की तरफ डाउन करा है। और चेस्ट है तीस, तीस का एक चौथाई करेंगे तो साढ़े सात इंच आएगा। तो यहाँ पर हम साढ़े सात इंच पर नाप लगाएंगे। उसके बाद देखिए हमने इंची टेप को इस तरीके से रखना है, शोल्डर से मिलाते हुए नीचे की तरफ अठारह इंच पे चाक के निशान लगाएंगे। तो आप देख सकते हो इस तरीके से हमने निशान लगाए हैं। और यहाँ पर हम पेटी का निशान लगा रहे हैं बारह इंच पर, शोल्डर से नीचे की तरफ बारह इंच पर पेटी का निशान लगा लेंगे। अब इन निशानों को हम तीनों को सीधा कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसकी जो पेटी है वो छब्बीस इंच है, एक चौथाई करेंगे तो साढ़े छः इंच आएगा। तो यहाँ पर हमने साढ़े छः इंच पर निशान लगाना है। हिप है हमारे बत्तीस, तो एक चौथाई करेंगे तो वो आठ इंच आएगा। आपका जो भी नाप है आपको उसका एक चौथाई करना है। अब इन निशानों को हम फ्रेंड्स मिला देंगे। बहुत ही सिंपल और बहुत ही ईजी तरीका है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम दो इंच का Margin लेते हुए निशान लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप suit का नाप ले रहे हो तो आपको इतना ही नाप रखना है। अगर आप बॉडी का नाप ले रहे हो तो उसमें आपको हाफ इंच नाप लगाते हुए बढ़ाना है। तो आप देखिए मुड्ढा जो है यहाँ से हम ऊपर वाले निशान से एक इंच इस तरीके से निशान लगाएंगे एक इंच का। तो ये हमने निशान लगा लिया यहाँ पर। उसके बाद हमने जो अंदर वाला निशान है इसको मिलाएंगे इस निशान तक। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यहाँ से हमने इसकी गोलाई करनी है इस तरीके से अंदर वाले निशान से यहाँ तक जो हमारी फिटिंग की सिलाई है। यहाँ पर हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे, यहाँ तक हमने मुड्ढे की गोलाई करनी है। अब हम यहाँ पर दामन के निशान लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपका जो भी दामन है उसको आपको आधा रखना है। तो यहाँ पर इंची टेप रखते हुए हम चाक से दामन तक इस तरीके से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं बहुत सिंपल इजी तरीके बता रही हूँ। यहाँ पर डेढ़ इंच का Margin लेंगे क्योंकि नीचे से हमें डेढ़ इंच का Margin, Margin ही लेना है। फिर भी अगर आपको कुछ भी समझ में ना आए तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कहाँ से समझ में नहीं आई है। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पर शोल्डर को हाफ इंच डाउन करते हुए cutting करनी है, आप देख सकते हो। और हमने यहाँ पर मुड्ढे को अंदर वाले पर, जो अंदर वाला निशान है उसी पर cutting करनी है। तो फ्रेंड्स, आप इसी नाप के साइज़ की अगर cutting करना चाहो तो आप इसी नाप पर कर लेना। ये दस से बारह साल की लड़की के suit की cutting मैंने आपको बताई है और बिल्कुल परफेक्ट आएगी ये cutting.
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो फ्रंट साइड का पर्त हमारा कट चुका है। अब हम बैक साइड के पर्त काटेंगे। तो बैक साइड के पर्त के लिए हमने ये कपड़ा ले लिया है और ये कपड़ा हमें इस साइड से फोल्ड करना है जहाँ हमारी पूरी लेंथ आ जाए। तो आजकल फ्रेंड्स आप देख सकते हो कपड़े हमारा पैकिंग आता है तो उसमें कपड़ा बहुत कम आता है। तो यहाँ पर हमें इतना ही कपड़ा फोल्ड करना है जितनी हमारी ज़रूरत है। तो फ्रंट साइड के परत को रखते हुए हम कपड़े को नाप लेंगे। तो आप देख सकते हो हमने इतना ही कपड़ा फोल्ड किया है जितनी हमें ज़रूरत है। उसके बाद हमने मुड्ढे को यहाँ से हाफ इंच, पौने एक इंच करीब एक्स्ट्रा निशान लगाने हैं बैक साइड के, और सेम कटिंग वही रहेगी जो हमारे फ्रंट साइड के परत की है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो हमने यहाँ से कटिंग कर लिया ऊपर साइड से। अब हम नीचे साइड से कटिंग कर लेंगे। तो दोनों साइड से हमारी कटिंग हो सक हो चुकी है। आप देखिए मुड्ढा हमारा इस तरीके से कटिंग करना है, बिल्कुल भी आपके मुड्ढे में झोल नहीं आएगा, ना ही आपका तीरा गिरेगा अगर आप इस तरीके से कटिंग करोगे। तो यहाँ पर हमने एक फिटिंग का और एक चाक का निशान लगाया है कट का। तो यहाँ पर हमने किनारे से किनारे पकड़ते हुए कपड़े को फोर फोल्ड करना है बाजू के लिए। स्लीव्स की कटिंग बताएंगे हम आपको, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करना, बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले हमने ऊपर सीधा एक निशान लगाना है। उसके बाद हम यहाँ पर लेंथ रखेंगे। आप लेंथ कितनी भी कम ज़्यादा कर सकते हो। मैंने यहाँ पर अठारह इंच लेंथ ली है। इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। उसके बाद हमने डेढ़ इंच का फोल्ड होने के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है नीचे से। उसके बाद हमने ऊपर साइड से ढाई इंच पर एक निशान लगाना है। ये निशान आपको ज़्यादा समझना है, ज़रूरी है। ढाई इंच पर हमने एक निशान लगाया, उस निशान को हम सीधा कर देंगे। फ्रेंड्स इन निशानों को ध्यान से समझना। देखिए साढ़े छः इंच के हमने यहाँ पर पहले मुड्ढे के निशान लगाने हैं। तो फिर उसके बाद हमने यहाँ पर दो इंच का निशान लगाना ऊपर की तरफ। अब ये जो निशान है दो इंच का, यहाँ से हमें गोलाई करनी है साढ़े छः इंच तक, इस तरीके से। ये देखिए हमने यहाँ पर बाजू की इस तरीके से गोलाई करनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें दो इंच छोड़ते हुए गोलाई की है और इसके बॉटम हम रखेंगे चार इंच और फिटिंग के निशान लगाएंगे यहाँ पर हम पाँच इंच पर। इस तरीके से आप बाजू की कटिंग करोगे तो आपको परफेक्ट और फिटिंग के साथ स्लीव्स की बाजू आपकी कटिंग होगी। तो ये देखिए इस तरीके से आप फिटिंग वाली बाजू बनाएं। यहाँ पर हम दो इंच का Margin लेंगे और नीचे की तरफ हम डेढ़ इंच का Margin ले लेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, हमने Margin एक्स्ट्रा निशान लगा लिए हैं और अब बाहर वाले निशान पर कर देंगे हम कटिंग। ये देख सकते हैं आप, बाहर वाले निशान पर हम कटिंग कर रहे हैं। तो फ्रेंड बहुत ही सिंपल तरीके से आप इस तरीके से स्लीव्स की कटिंग कर सकते हैं। ये दो इंच हमने छोड़ते हुए यहाँ से गोलाई ली है। उसके बाद हाफ इंच हम फ्रंट साइड के पर से इसकी कटिंग करेंगे। ये देख सकते हो आप, यहाँ पर कट लगा लेंगे, पता रहे हमारा फ्रंट साइड का पर्त कौन सा है। उसके बाद हम बराबर पकड़ते हैं, यहाँ कट लगाएंगे, फोल्ड होएगा हमारा इतना कपड़ा। तो फ्रेंड्स प्लीज़ ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो में कुछ भी समझ में आए तो फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।